अब 13 नम्मर का हम लोग देखेंगे questions है 2 by 3 plus 3 integer 1 by 6 plus 4 integer 2 by 9 plus 2 integer 5 by 18 ये questions दिया हुआ है तो सबसे पहले इसको integer को तोर लेंगे ये mixed fraction में है ये तो mixed fraction में नहीं है और ये जो mixed fraction में है उसको हम लोग improper fraction में change कर लेंगे improper fraction हम परहा चुके हैं जिसका denominator छोटा होता है denominator से उसको improper fraction करते हैं ये हम change कर लिए और change करने के बाद change कैसे करते हैं तो ये 3 को 6 से multiply करते हैं कितना होता है 18, 18 plus 1 कर देते हैं 19, 19 by 6 हो गया या improper fraction फिर 4 से इसको multiply करेंगे 9 को 36, 36 plus 2 करेंगे 38 by 9 हो जाएगा 2 into 18 करेंगे तो 36, 36 plus 5 करेंगे 41 हो जाएगा by 18 हो जाएगा ये improper fraction में हो गया ये proper fraction में है एक पहले से proper fraction में हमको दिया हुआ है अब हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले denominator उसका LCM ले लेते हैं तो 36, 9, 18 इसका LCM निकालना है 36, 9, 18 का LCM हम निकाल लिए 2 से लगाएंगे तो यहां 3 हो जाएगा यहां 3 हो जाएगा यहां 9 हो जाएगा यहां 9 हो जाएगा ठीक है? अब यहां पर 3 से लगाएंगे तो यहां 1 होगा यहां 1 होगा यहां 3 और यहां 3 फिर यह 3 से लगेगा 1 1 1 फिर यहां 1 अब LCM of 3 6 9 and 18 equal to क्या होगा 3 into 3 into 2 equal to 18 18 हमको LCM आ गया अब LCM आने के बाद हम लोग क्या करेंगे इस तरह से LCM को नीचे में लिख देंगे अब यह जो है इस denominator से यानि कि पाला में देखेंगे पाला fraction क्या है 2 by 3 है पाला fraction यहां पे 2 by 3 है 2 by 3 में denominator जो है 3 3 से हम divide करेंगे 18 में तो कितना times में लएगा 6 times में तो 6 से यह divide करने के बाद 6 आएगा 6 को यानि कि 6 को हम multiply कर देते हैं 2 से तो 6 into 2 करेंगे तो 12 फिर 6 से यहां पे हम लोग divide करते हैं 6 से divide करेंगे किसको 18 को तो 3 times में लएगा 3 into 19 करेंगे तो 57 हो जाएगा फिर 9 से divide करेंगे 18 को तो 2 times में लएगा 2 into 38 कर देंगे तो 76 हो जाएगा फिर 18 से divide करेंगे तो 1 times में लएगा 1 into 41 करेंगे तो 41 हो जाएगा अब सब को हम add कर देते हैं तो 1, 6, 7, 7, 7, 7, 14, 14, 14 to 16, 16 का 6 हांसिल, 1, फिर यहां 4, 7, 11, 11 प्लस 5, 16, 16 प्लस 1 17, 17 एक हांसिल था, केड़ी था तो 18, तो 186 हो गया आप by 18 इसको हम cancel कर देते हैं 6 से cancel हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 3, 3, 6, 18 होता है तो 3 हो जाएगा नीचे, 3 और उपर में ये 31 हो जाएगा तो 31 by 3 हो गया इसको हम लोग integer में change करेंगे तो 31 में 3 से divide करना होता है तो 31 में 3 से divide करेंगे तो 10 आजाएगा और 1 आजाएगा remainder तो ये इस तरह से हम लोग लिख देते हैं तो यही answer होता है तो ये same process से सारा सवाल बनेगा तो फिर सारा सवाल पूछने की कोई जरूरत ही नहीं है